Hello everyone, welcome to wifistudy which are part of Unacademy group. दोस्तों 1000 एमसीक्यूज़ की जो सीरीज़ हमारी चल रही है उसका एक और नया पार्ट है ये, और उसमें कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। और वीडियो पसंद आती है तो लाइक कर दिया करें और अपने सभी दोस्तों के साथ में भी जरूर शेयर कर दिया करें। टेलीग्राम अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो Saurabh Malik ऑफिशियल नाम से टेलीग्राम है, इसको ज्वाइन कर लेना। यहाँ पे आप लोगों को 5000 gk gs की एमसीक्यूज़ की पीडीएफ, साथ ही साथ अनअकैडमी की जो फ्री क्लासेस होती है दिन में 2:30 बजे और रात में 11 बजे, दोनों क्लासेस के लिंक भी आपको टेलीग्राम पर मिल जाते हैं। अनअकैडमी प्लस पे दोस्तों आपको लाइव क्लासेस मिलती है, स्ट्रक्चर कोर्स मिलता है, वीकली टेस्ट, अनलिमिटेड एक्सेस और भी बहुत सारे बेनिफिट हैं दोस्तों, आप देख सकते हैं। जब भी आप अनअकैडमी प्लस ज्वाइन करते हैं तो सारे बेनिफिट आपको मिल जाते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात, आप जैसे स्टडी 10 कोड अप्लाई करेंगे अनअकैडमी के किसी भी कैटेगरी में तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाता है। तो कोड याद रखिएगा, आप खुद ज्वाइन करें, आपका कोई दोस्त ज्वाइन करे तो उसको बता सकते हैं। SSC के कॉम्बैट में दोस्तों आप एनरोल कर सकते हैं, जो कि 30 जनवरी को होने वाला है। इसमें आप अच्छे खासे प्राइस जीत सकते हैं, सैमसंग का मोबाइल, जेबीएल के हेडफोन, अमेजन वाउचर, और इसमें भी आप लोगों को स्टडी 10 कोड के साथ में एनरोल कर लेना है। ठीक है, सफलता Batch 26 जनवरी को स्टार्ट हो रहा है, मतलब हो चुका है, आप इसमें भी एनरोल कर सकते हैं। और एनरोल करने के लिए स्टडी 10 कोड का यूज करिएगा दोस्तों। ठीक है, प्राइस आप देख सकते हैं 24 महीने का और 12 महीने के जो सब्सक्रिप्शन है वो कितने में मिल रहा है आपको मंथली बेसिस, और इसमें कुछ और डिस्काउंट मिल जाएगा जैसे आप ये कोड अप्लाई करेंगे। बाकी टेस्ट में आप एनरोल कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, ये सारे टेस्ट आप देख सकते हैं अनअकैडमी की SSC कैटेगरी में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को, प्लीज़ पूरा एंड तक देखिएगा। दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, रेड क्रॉस संस्था के संस्थापक कौन हैं? अगर आपको क्वेश्चन का आंसर पता होगा तो कमेंट बॉक्स में बताते रहिएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा जिन हेनरी डोनेट, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों बी राइट आंसर। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है, नोबेल पुरस्कार निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान वाले व्यक्ति को दिया जाता है? तो ये भी काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है और एग्जाम में कई बार पूछा जाता है। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा नोबेल पुरस्कार आ, किस क्षेत्र में दिया जाता है दोस्तों? केमिस्ट्री, लिटरेचर और पीस। यहाँ पर चारों ऑप्शन में से ऑप्शन ए राइट आंसर होने वाला है, ये तीनों गलत होंगे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र के अध्ययन में सिस्मोग्राफ के उपकरण का उपयोग किया जाता है? What is the right answer guys? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है भूकंप, यानी कि C is the right answer, ये आप लोग को याद रखना है। क्वेश्चन आता है, विक्टोरिया झरना किस नदी से जुड़ा हुआ है? तो विक्टोरिया झरना किस नदी से जुड़ा हुआ है ये आपको बताना है।
दोस्तों विक्टोरिया झरना जुड़ा है जिम्बाब्वे से, यानी कि जिम्बाब्वे जी से। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए होने वाला है, तो ये आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है द डूइंग बिजनेस रिपोर्ट एक अंतर्राष्ट्रीय प्रकाशन हर साल निम्नलिखित संगठन द्वारा प्रकाशित किया जाता है। तो यहाँ पर जरा बताइएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होने वाला है। गाइस इस क्वेश्चन का जो सही उत्तर होगा वह होगा विश्व बैंक, यानी कि World Bank is the right answer. तो ये आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन है रिएक्टर पैमाने पर निम्नलिखित में से किसको मापा जाता है? तो रिएक्टर पैमाने पर, तो गाइज इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? भूकंप का पैमाना, मैग्नीट्यूड ऑफ अर्थक्वेक्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है। नेक्स्ट is निम्नलिखित में से किसके अंदर एक नाभिक नहीं पाया जाता है? निम्नलिखित में से किसके अंदर एक नाभिक नहीं पाया जाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? एक विद्युत सेल, ठीक है ना, है ना, इलेक्ट्रिक सेल के अंदर। तो right answer is option C. तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी प्राकृतिक आपदा एक प्रकार का तूफान नहीं है? ध्यान से सुनिएगा, तूफान नहीं है। तो राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? बहुत ही बढ़िया, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है आपका ऑप्शन बी, अर्थक्वेक, यानी कि भूकंप इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा। ये आप लोगों को याद रखना है, ठीक है जी। चलिए next question is Leander Paes का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? आंसर बताइएगा। देखिए जितने भी क्वेश्चंस के आंसर आप लोगों को पता होंगे तो कमेंट बॉक्स में बताते रहिएगा, ठीक है ना भाई। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है आपका टेनिस, यानी कि C is the right answer. Alright, अगला क्वेश्चन है विश्व स्वास्थ्य दिवस निम्नलिखित में से किस दिन मनाया गया था? तो विश्व स्वास्थ्य दिवस निम्नलिखित में से किस दिन मनाया गया था? तो राइट आंसर is April seven, सात अप्रैल को मनाया गया था। तो ये आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है सूर्य ग्रहण के दौरान चंद्रमा का चरण होता है। तो ये आपको बताना है सूर्य ग्रहण के दौरान चंद्रमा का जो चरण होता है दोस्तों वो फुल मून का होता है, यानी कि पूर्णिमा होती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है ना। दोस्तों निम्नलिखित में से कौन से देश जो है वो थर्ड वर्ल्ड कहलाते हैं? ठीक है, कौन से देश थर्ड वर्ल्ड कहलाते हैं? तो जरा बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा आपका विकासशील देश, ठीक है, विकासशील देश इज द राइट आंसर, ये याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा खेल पहली बार इंग्लैंड में 1873 में खेला गया था? तो ये भी बता दीजिए।
तो ये खेला गया था दोस्तों आपका क्रिकेट। ठीक है जी, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होने वाला है। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन मूल रूप से आरएच कारक है, यानी कि आरएच फैक्टर है, ये आंसर बताइए। तो देखिए जी, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होने वाला है वह आपका क्या होगा? बिल्कुल सही है, एक प्रतिजन प्रतिक्षिक अभिक्रिया यानी कि एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन। तो D is the right answer. निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक तत्व प्रो, प्रोटीन में अनिवार्य रूप से मौजूद है, जरा बताइएगा गाइज। इस क्वेश्चन का अगर मैं बात करूं यहाँ पे राइट आंसर की, तो राइट आंसर आपका होने वाला है बी राइट आंसर होगा। ठीक है, nitrogen is the right answer. Question है, वन धन विकास योजना के लिए किस राज्य को मॉडल राज्य घोषित किया गया था, ये बताइएगा। वन धन विकास योजना के लिए किस राज्य को मॉडल राज्य घोषित किया गया था? तो राइट आंसर इज दोस्तों आपका मणिपुर होने वाला है, यानी कि डी राइट आंसर होगा। ठीक है, देखिए मणिपुर को एक विजेता राज्य के रूप में घोषित किया गया है, जहां सरकार की वन धन विकास योजना राज्य में रहने वाले स्थानीय आदिवासियों के लिए रोजगार के मुख्य प्रमुख स्रोत के रूप में प्रकट हुई है। तो ये आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन है, भारत सरकार किस हिल स्टेशन में शीतकालीन खेत संस्थान स्थापित करेगी? <clears throat> तो राइट आंसर इज गुलमर्ग, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन आता है कि निम्नलिखित में से क्या संसद के दो सत्रों के बीच अधिकतम अंतर हो सकता है? तो which of the following can be the maximum gap between the session of parliament? तो राइट आंसर इज सिक्स मंथ, छः महीने का गैप हो सकता है दोस्तों। क्वेश्चन आता है, रणजी ट्रॉफी खालिस्तान के खेल से जुड़ी है। तो रणजी जो ट्रॉफी है दोस्तों ये जुड़ी है क्रिकेट से, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य में कच्चा रेशम मुख्य रूप से पैदा होता है? तो कच्चा रेशम मुख्य रूप से पैदा होता है दोस्तों कहाँ पर आपका? असम, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश। तो कौन सा होगा? Karnataka is the right answer. तो ये आप लोगों को याद रखना है। ठीक है, तो देखिए दोस्तों, आप लोग ना मेरी जो अनअकैडमी पे फ्री क्लासेज होती हैं, एक तो ढाई बजे होती है और एक रात में ग्यारह बजे होती है, इन दोनों को भी ज्वाइन करना शुरू करिए। अगर आपने पूरा सेशन देख लिया है, मैं आपको टाइम बता रहा हूँ। अनअकैडमी की SSC कैटेगरी में दोनों क्लासेज हो रही है और बहुत ही ज़बरदस्त सेशन होते हैं, एक एक घंटे का, डेढ़ डेढ़ घंटे का सेशन होता है जिसमें सौ सौ क्वेश्चन तक मैं कवर करा देता हूँ। तो इन दोनों को ज्वाइन करना स्टार्ट करिए, बेनिफिट बहुत अच्छा मिलेगा। और टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, Saurabh Malik ऑफिशियल के नाम से है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। वहाँ पे हर एक वीडियो का लिंक आपको मिल जाता है, साथ ही साथ पीडीएफ भी मिल जाती है। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट पीडीएफ पे।
और देखिए गाइज, एक बहुत ही अच्छा फीचर जो कि अनअकैडमी पर आपको मिल जाता है, जहाँ पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video. मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो कि स्टडी से रिलेटेड नहीं था, तो आप उसको रिपोर्ट करके अपना प्राइज़ विन कर सकते हैं। ठीक है, नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आप ये चीज़ें भेज के, और जो सबसे पहले भेजेगा उसको प्राइज़ मिलेगा। ठीक है, बाकी thank you so much guys, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन रखिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना भूलिएगा मत। ठीक है, और देखिए अनअकैडमी पर मेरी दो स्पेशल क्लासेस हो रही है, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। एक तो दिन में होती है दोस्तों ढाई बजे, ठीक है, और एक होती है रात को ग्यारह बजे। दोनों ही इंपॉर्टेंट है और दोनों क्लासेस को आप कैसे देख पाओगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा, अनअकैडमी प्रोफाइल का लिंक, उस पर क्लिक करना है, फॉलो कर लेना है और फॉलो करते ही आपके पास नोटिफिकेशंस आने स्टार्ट हो जाए हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.